अध्याय 6 श्लोक 7 भगवत गीता। जीतात्मनः प्रशान्तस्य परमात्मा समाहितः शीतोष्णः सुखदुःखेषु तथा मान अपमानयः। अनुवाद। सर्दी गर्मी और सुख दुख आदि में तथा मान और अपमान में जिसके अंतःकरण की वृत्तियां भली भांति शांत हैं, ऐसे स्वाधीन आत्मा वाले मनुष्य के ज्ञान में सच्चिदानंद परमात्मा के सिवा अन्य कुछ है ही नहीं। व्याख्या। सर्दी तथा गर्मी में, सुख तथा दुख में, मान तथा अपमान में, जीवन के समस्त द्वंद्वों में जिसकी चेतना डामाडोल नहीं होती है, अकंपित रहती है, जैसे भीतर कोई अंतर ही ना पड़ा हो, चाहे बाहर कितना ही तूफान क्यों ना आ जाए, मनुष्य भीतर से जब अछूता रहता है, ऐसी चेतना वाले मनुष्य के भीतर परमात्मा ही वास करते हैं। किंतु क्या आप जानते हैं कि मनुष्य की चेतना डामाडोल, अशांत, अस्थिर, कंपित क्यों होती है? यदि आप यह सोच रहे हैं कि इस कंपन का कारण सर्दी, गर्मी, सुख, दुख, मान, अपमान है, तो आप गलत सोच रहे हैं। इसका कारण है मनुष्य अपने आप को सर्दी, गर्मी, सुख, दुख, मान, सम्मान से जोड़ लेता है। इसी कारण वह उद्विग्न, उत्तेजित, अशांत हो जाता है। जब बुद्ध मरने वाले थे तो एक भिक्षु ने उनसे कहा कि मन दुखी हो रहा होगा कि कुछ क्षणों बाद आप नहीं रहेंगे। बुद्ध ने कहा, दुखी मत हो, जो नहीं था वह कुछ क्षणों बाद नहीं रहेगा और जो है वह सदा ही रहेगा। तो भिक्षु को दिख रहा है कि बुद्ध मर रहे हैं, किंतु बुद्ध को दिख रहा है कि जो मरा हुआ है अर्थात उनका भौतिक शरीर वही मरेगा तथा जो शाश्वत है अर्थात उनकी जीव आत्मा सदा जीवित ही रहेगी। वह स्वयं को दृष्टा की तरह, एक साक्षी की तरह अपने भौतिक शरीर से दूर खड़ा पा रहे हैं। इसी कारण भगवान शिव शमशान अर्थात कायांतक वासी हैं। काया का अर्थ है भौतिक शरीर, अंत का अर्थ है समाप्त होना। कायांतक का अर्थ है जहाँ भौतिक शरीर समाप्त होता है, ना कि जहाँ जीव का अंत होता है। मृत्यु कायांतक है, जीवांतक नहीं। जो कुछ मनुष्य ने इस धरती से संचित किया है वह अंततः इस धरती में ही मिल जाता है। यदि मनुष्य केवल काया न रहकर जीव बन जाए तो वह केवल एक भौतिक शरीर नहीं बल्कि एक जीव आत्मा है जो सदा से शाश्वत अमर है। मनुष्य नश्वर है या अमर, यह केवल धारणा का प्रश्न है। इसके लिए कोई अस्तित्वाज्ञ परिवर्तन की आवश्यकता नहीं होती है। यदि साधक प्रबुद्ध बुद्ध बन ज्ञान को उपलब्ध हो जाता है तब भी रात्रि में अंधकार ही होता है, उजाला नहीं होता है। तब भी सर्दी, गर्मी, दुख, अपमान यह सब उसके जीवन में घटित होंगे, किंतु वह उन सब घटनाओं से उद्विग्न, उत्तेजित नहीं होगा, क्योंकि वह साक्षी बन इन घटनाओं को दूर से घटित होता हुआ देखेगा। इसी कला को योग कहते हैं। और योगेश्वर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि ऐसी स्थिर चेतना वाला मनुष्य ही सच्चिदानंद को प्राप्त कर पाता है। सर्दी, गर्मी, सुख, दुख, मान, अपमान एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। जैसे उजाले के बाद अंधकार का आना निश्चित है, वैसे ही सर्दी के बाद गर्मी का, सुख के बाद दुख का, मान के बाद अपमान का आना निश्चित है। सुख, सर्दी, मान ये सब प्रारंभ हैं, दुख, गर्मी, अपमान तो अंत हैं इस यात्रा के। तो मनुष्य को सर्दी में, सुख में, मान में बाहर सजग जागरूक होकर साक्षी बन खड़ा रहना पड़ता है। जो ऐसा कर पाने में सक्षम है वही गर्मी में, दुख में, अपमान में बाहर खड़ा रह पाएगा, क्योंकि बीच में अपने अहंकार से बाहर आकर सजग जागरूक होना बहुत कठिन है तथा जो सुख में कंपित होगा वही दुख में भी जरूर कंपित होगा। योग सुख में साक्षी बन अलग खड़ा रहने का नाम है, तभी मनुष्य दुख में भी अलग खड़ा रह पाएगा। योगेश्वर श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे थे कि जो अकंपित रहता है परमात्मा की शक्ति उसे ही प्राप्त होती है। योगारूढ़ होने से पहले अकंपन की स्थिति जरूरी है, तभी साधक में इतनी शक्ति उत्पन्न होती है जहां वह परमात्मा से एकाकार कर पाता है। किंतु जो मनुष्य अशांत कंपित रहता है उनमें यह तीव्रता नहीं होती है कि वह परमात्मा के समीप भी जा पाए, नहीं तो वह नष्ट हो जाएंगे। परमात्मा की ऊर्जा को सहन करने के लिए भी मनुष्य को समर्थ होना पड़ता है।